Drishti IAS के weekly current affairs quiz programme में आपका स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की। तो आज के एपिसोड का पहला प्रश्न है, तेलंगाना राज्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, तेलंगाना राज्य का गठन 2 जून 2014 को किया गया था। कथन दो है कि भारत के उनतीसवें राज्य के रूप में अस्तित्व में आया था। और कथन तीन है, जनगणना 2011 के अनुसार राज्य का लिंगानुपात 880 है। उपरोक्त में से कौन सा से कथन गलत है या फिर है, आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक और दो, केवल दो, केवल एक और तीन या फिर केवल तीन। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, केवल तीन। अगला प्रश्न है, इंडियन प्रीमियर लीग यानी आईपीएल 2023 से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, आईपीएल 2023 का खिताब चेन्नई सुपर किंग्स यानी सीएसके ने जीता। कथन दो है, आईपीएल की शुरुआत वर्ष 2007 में हुई थी। उपरोक्त में से कौन सा या से कथन गलत है या फिर है, आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई विकास बैंक यानी एडीबी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासठ में की गई थी। कथन दो है, वर्तमान में इसमें कुल अट्ठावन सदस्य हैं। और कथन तीन है, भारत इसका संस्थापक सदस्य है। उपरोक्त में से कितने कथन सही है या फिर हैं, आपके ऑप्शन है केवल एक कथन, केवल दो कथन, सभी तीनों कथन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, केवल दो कथन ही सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी सीएजी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, भारत के वर्तमान सीएजी मनोज सोनी है। कथन दो है, इन्हें डब्ल्यू एच ओ के एक्सटर्नल ऑडिटर के रूप में फिर से चुना गया है। और कथन तीन है, इस पद पर इनका कार्यकाल वर्ष 2024 से 2027 तक होगा। उपरोक्त में से कितने कथन सही हैं आपको यह बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक कथन, केवल दो कथन या तीनों कथन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी यानी केवल दो कथन ही सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला प्रश्न है, हिमालयन ब्राउन बियर से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, इसका वैज्ञानिक नाम उर्सस आर्कटोस इसाबेलिनस है। कथन दो है, आईयूसीएन द्वारा क्रिटिकली एंडेंजर्ड प्रजाति की सूची में शामिल है। उपरोक्त में से कौन से ऐसे कथन सही है या फिर है, आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, यानी एक और दो दोनों ही कथन सही है। अगला प्रश्न है, साइट्स कार्यक्रम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, साइट्स का पूरा नाम city investment to innovate, integrate and sustain है। कथन दो है, ये आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय की पहल है। उपयुक्त में से कौन सा ऐसे कथन गलत है या फिर है, आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, न तो एक और न ही दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व दुग्ध दिवस यानी वर्ल्ड मिल्क डे से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, यह प्रतिवर्ष 2 जून को मनाया जाता है। कथन दो है, विश्व दुग्ध दिवस की स्थापना वर्ष 2001 में की गई थी। उपयुक्त में से कौन से ऐसे कथन सही है या फिर है? आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों, या फिर ऑप्शन डी न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी यानी केवल दो कथन ही सही है। अगला प्रश्न है, सर्वेयर एक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, यह चांद पर सफलतापूर्वक उतरने वाला नासा का पहला अंतरिक्ष यान था। कथन दो है, यह 2 जून उन्नीस सौ छियासठ को चंद्रमा की धरती पर उतरा था। उपयुक्त में से कौन सा ऐसे कथन सही है या फिर है? आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अहिल्याबाई होलकर के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, ये मराठा मालवा साम्राज्य की होलकर रानी थी। कथन दो है, 30 मई को इनकी जयंती मनाई गई। उपयुक्त में से कौन से ऐसे कथन सही है या फिर है? आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, केवल एक कथन ही सही है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसने केंद्रीय सतर्कता आयुक्त यानी सीवीसी के रूप में शपथ ग्रहण की है? आपके ऑप्शन है मनोज सोनी, सुरेश एन पटेल, गिरीश चंद्र मुर्मू या फिर प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प D, Praveen Kumar Srivastava. Next question है, टेली लॉ कार्यक्रम के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, इस कार्यक्रम की शुरुआत वर्ष 2017 में हुई थी। कथन दो है, यह विधि एवं न्याय मंत्रालय के न्याय विभाग के तहत एक पहल है। उपरोक्त में से कौन सा ऐसे कथन सही है या फिर है? आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों, या फिर ऑप्शन डी न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही हैं। अगला प्रश्न है, एक्सरे पोलरीमीटर सैटेलाइट यानी एक्सपोसेट के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, इसे बनाने के लिए इसरो ने रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट यानी आरआरआई बेंगलुरु के साथ सहयोग किया है। कथन दो है, यह भारत का पहला और दुनिया का दूसरा पोलरीमेट्री मिशन है। उपयुक्त में से कौन सा ऐसे कथन सही है या फिर है? आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही हैं। अगला प्रश्न है, 30 मई को इस राज्य का स्थापना दिवस मनाया जाता है। उन्नीस में यह भारत का हिस्सा बना था और उन्नीस सौ सत्तासी में इसे राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ। छप्पनवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी के तहत यह भारत के 25वें राज्य के रूप में शामिल किया गया था। यह एक कृषि प्रधान राज्य है। उपरोक्त कथन किस भारतीय राज्य के संदर्भ में है, आपको यह बताना है। आपके ऑप्शन है सिक्किम, तेलंगाना, मणिपुर या फिर गोवा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी गोवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फंगल मेनिंजाइटिस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, हाल ही में मैक्सिको में इसका प्रकोप देखा गया। कथन दो है, यह मस्तिष्क और रीढ़ की हड्डी को प्रभावित करता है। उपरोक्त में से कौन सा ऐसे कथन सही है या फिर है? आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में खोजे गए नए एक्सोप्लेनेट से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, यह बृहस्पति की तुलना में तेरह गुना द्रव्यमान वाला एक्सोप्लेनेट है। कथन दो है, यह पृथ्वी से 931 प्रकाश वर्ष दूर स्थित है। उपरोक्त में से कौन सा ऐसे कथन सही है या फिर है? आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, केवल एक कथन ही सही है। अगला प्रश्न है, अल मोहित अल हिंदी 2023 से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, यह भारत और ओमान की नौसेना के बीच होने वाला एक द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास है। कथन दो है, इस अभ्यास का पहला संस्करण अगस्त 2020 में आयोजित किया गया था। उपरोक्त में से कितने कथन सही हैं या फिर हैं? आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, न तो एक और न ही दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वासी मून के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, हाल ही में खगोलविदों ने पृथ्वी के अर्ध चंद्रमा यानी क्वासी मून का पता लगाया है। इसे 2023 एफ डब्ल्यू थर्टीन नाम दिया गया है। और कथन तीन है, क्वासी मून्स को क्वासी सैटेलाइट्स भी कहा जाता है। उपरोक्त में से कितने कथन सही है या फिर है? आपके ऑप्शन है केवल एक कथन, केवल दो कथन, सभी तीनों कथन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, सभी तीनों कथन सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व तंबाकू निषेध दिवस के संबंध में निम्नलिखित में से सही कथन चुनिए। आपके ऑप्शन हैं, पहला कथन है, यह दिवस हर साल 31 मई को मनाया जाता है। कथन दो है, पहला वर्ल्ड नो टबैको डे 1988 में मनाया गया था। दिए गए कोड का इस्तेमाल कर सही कथन चुनना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही हैं। अगला प्रश्न है, इरसो के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, इरसो का पूरा नाम इलेक्ट्रॉनिक रिपेयर सर्विसेज आउटसोर्सिंग है। कथन दो है, हाल ही में नई दिल्ली में इरसो पर पायलट प्रोजेक्ट की शुरुआत की गई। और कथन तीन है, यह वित्त मंत्रालय की पहल है। उपरोक्त में से कितने कथन सही है या फिर हैं? आपके ऑप्शन है केवल एक कथन, केवल दो कथन, सभी तीनों कथन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, केवल एक कथन सही है। चलिए अब हम पहुंच गए एपिसोड के अंतिम प्रश्न पर। तो अंतिम प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, भारत में हर साल लगभग 5150 लाख टन खाद्यान्न का उत्पादन होता है। कथन दो है, वर्तमान में देश में कुल अनाज भंडारण क्षमता करीब 2150 लाख टन है। उपयुक्त में से कौन सा से कथन सही है या फिर है? आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, न तो एक और न ही दो। तो व्यूअर्स, आज के एपिसोड में फिलहाल इतना ही। अगले हफ्ते फिर मिलते हैं कुछ और नए सवालों और नए जवाबों और जानकारियों के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया।